Hello friends and welcoming my channel और मुझे उमीद है कि आपको जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो आपको समझ आ रही होंगी और आज के इस वीडियो में हम एक सिंपल सी इंस्रक्शन्स डिसकस करेंगे जो increment और decrement instruction कहलाती है assembly language में हम देखेंगे कि ये किसी साथ से work करती है so increment instruction क्या है increment instruction का ये मतलब होता है कि हमारे register या memory location में एक value add की जाए मतलब कि अगर हमारे suppose करेंगे register की value है 10 और मैं increment instruction लगाऊं तो हमारे register की value हो जाएगी 11 ऐसे ही अगर हमारे memory location की value है suppose 12 मैं increment operator लगाऊं तो इसकी value 30 में जाएगी तो इसका syntax है increment और destination destination में हमारे register भी आ सकता है और हमारे memory location भी आ सकती है और हम एक word को भी increment instruction लगा सकते है second है हमारे decrement instruction decrement instruction का मतलब ये है कि हम जब अपने register या memory location से एक value को subtract करना चाहें मतलब कि suppose करें हमारे register की value है 50 और decrement instruction में लगाऊं तो इसकी value हो जाएगी 40 ऐसे ही memory location की suppose करें value है 10 और मैं decrement instruction लगाऊं तो इसकी value हो जाएगी 9 so इसके लिए हम destination में 8 bit और 16 bit का यूज कर सकते हैं और destination में हमारे register भी हो सकता है और memory भी हो सकती है memory location okay so अब हम इसका example देखते हैं कि यह किस हिसाब से इसका worth होता है so let's check मैं सबसे पहले move करवाता हूँ sorry मैं directly से लिखना हूँ model small then theta then both okay so मैं move करता हूँ अब मैं यहां पर लगा देता हूँ increment ax increment instruction है और ax हमारे destination है so let's check क्या होता है so आप यहां पर देखिएगा मैं single step करता हूँ कि इसकी value किसी साब से increment होती है so let's check single step में करता हूँ ax register में 15 move होगा so 15 move हो गया ax register में ओके अब increase होना चाहिए यानि जैसे ही यह वाली instruction चलेगी तो इसकी value 16 हो जाने जाएगी तो देखें यह value 16 हो गए तो यह था हमारा यह हमारी increment instruction थी अब हम decrement instruction देखते हैं तो यहां पर मैं decrement instruction लगाता हूँ देता हूँ decrement ax तो सबसे पहले क्या होगा कि ax में 15 move हो जाएगा और second time increment होगी ax में तो इसकी value 16 हो जाएगी और दुबारह यहां पर इसकी value दुबारह decrease हो रही है तो इसकी value दुबारह 15 हो जाने चाहिए तो लेट्स चेक हम चेक करते हैं कि वाकी ऐसा होता है तो मैं single step करता हूँ आप यहां पर देखिएगा अब जैसा ही increment instruction चलेगी तो इसकी value 16 हो जाएगी अब जैसा ही decrement instruction चलेगी तो इसकी value हो जाएगी 15 oh let's so देखें आप it's working very well and thank you for watching this video and hopefully आपको यह video पसंद आया होगा so इसका जो main usage है वो आगे जाके है जब हम कुछ बड़े programs करते हैं जब हमें किसी destination की value को increase करना होता है यह हमें degrees करना होता है तो उस वक्त हम इन instruction का सुमार करते हैं so thank you for watching this video and Allah आपेश